कर एक मिनट के लिए भी आपकी आँखें नम हो जाएँ तो अगली बार कूड़ा फेंकने से पहले एक बार कम से कम इन लोगों के बारे में भी सोचिए, जो आपका फेंका हुआ कूड़ा उस कूड़ेदान में से जानवरों के बीच, गंदी बीमारियों के बीच खड़े होकर उठा रहे हैं सिर्फ दो वक्त की रोटी के लिए। अगर ये वीडियो आखिरी तक देखते हुए आपकी आँखें नम हो जाएँ तो एक बार कम से कम कूड़ा रोड पर फेंकते हुए इन लोगों के बारे में सोचिए, जिस कूड़े को आप पढ़े लिखे शिक्षित होने के बाद भी रोड पर फेंक रहे हैं, उसी कूड़े को ये अनपढ़ होने के बावजूद भी उस रोड से उठा रहे हैं। किस प्रकार के समाज का निर्माण हम करने वाले हैं, अपने भविष्य को क्या चेहरा दिखाने वाले हैं। अगर अगली बार आप ये कूड़ा रोड पर फेंकें तो कम से कम एक बार अपने ही नहीं तो अपनों के लिए सोचें। सोचें कि किस बीमारी का सामना आपके अपने आज के दौर में कर रहे हैं। सोचें सोचें कि आज अगर आप इस बीमारी को दूर नहीं कर पाए तो आने वाले भविष्य में क्या होने वाला है। यह एक गहरा सत्य है। सोचें सोचें कि ये जो बीमारी है और ये जो कचरा है, ये घूम के आपके पास ही लौट के आ रहा है, हवा के माध्यम से, पानी के माध्यम से, खाने के माध्यम से। सोचें कि अगर इस कूड़े का सही निकास ना हो तो कल को ये पृथ्वी जो है, ये एक आग का गोला बन के हम पर ही बरसेगी। सोचें, कल कूड़ा फेंकने से पहले उस कूड़े से होने वाली बीमारियों के बारे में सोचें। सोचो, अगर ये लोग समाज की सफाई ना करें तो हमारे समाज का क्या चेहरा होगा। अगली बार अगर आपको कभी कोई कूड़ा उठाने वाला दिखे तो कम से कम अपना गीला कूड़ा और सूखा कूड़ा अपने ही घर में अलग करके उसे दान के तौर में दें। किसी भिखारी को भीख देने से अच्छा है इन कूड़े उठाने वाले को कूड़ा दान में दें। ये एक सामाजिक कार्य है जो आपको एक स्वच्छ वातावरण की तरफ ढकेलता हुआ लेके जाएगा। अगर आप इस वीडियो के बारे में कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कृपया करके अपने कुछ शब्द लिखिए, ताकि और लोग उन शब्दों से प्रभावित होकर इस समाज की सफाई के अंदर योगदान दें। सोचें और गीले कूड़े और सूखे कूड़े का पूरी तरीके से निकास करने का प्रबंध करें। ये हमारी नैतिक जिम्मेदारी होनी चाहिए कि गीला कूड़ा अलग हो और सूखा कूड़ा अलग हो। आज अगर हम इस कूड़े के लिए आगे नहीं बढ़ पाए तो कल हम अपने आने वाली पीढ़ी के लिए केवल प्रदूषण और कचरा ही छोड़कर जाएंगे। ये एक गहरा सत्य है, इसको ध्यान दीजिए। और अगर आप इस बदलाव का हिस्सा बनना चाहते हैं तो इस वीडियो को भले ही किसी को ना भेजें, मगर इस वीडियो के माध्यम से जो गीला कूड़ा और सूखा कूड़े को अलग करने की बात की गई है उस पर आज ही अमल लें, क्योंकि शुरुआत आपके घर से होगी, शुरुआत मेरे घर से होगी। स्वच्छ भारत का सपना आंखों में लेते हुए आज आपसे अलविदा लेता हूँ। आपका अपना Aaditya Tiwari. Jai Hind, JAI BHARAT.